आपके भी इस्लाम की हिस्ट्री पढ़ो, पूरी दुनिया में अंधेरा था, पूरी दुनिया में, यौरप, और तें जलाई जा रही थी, विच हंटिंग के नाम पे, विच हंटिंग, हिंदुस्तान, सती परथा, चीन में तो लड़कियों को ऐसे ही माँ डालते थे, पूरी दुनिया में अंधेरा, और उस अंधेरे में, मुहमद साहब लैंप लेकर खड़े हुए, इस्लाम, प्रेम, मैसेज, हुजूर साहब गुजड़ते थे एक रास्ते से, कोई महिला उनके उपर डेली कूड़ा फेकती थी, हमारे आपके उपर फेकते हम तो गोली चला दे तुरंत, कि मैं कोड़ा फेको के वो भी हम, हम मतलब मैं, वाजी राम के टीचर, इतनी अवकात तुम्हारी, पैगंबर, पैगंबर, हम तो उसके सामने कुछ है ही नहीं, पैगंबर, वालिक का सीधा हाथ है उस आदमी के सरप, एक दिन उस महिले ने कोड़ा नहीं फेका, वो मकान के अंदर गए, पता किया कि मौतरमा कहा है, पता चला बिमार है, गए हाल चाल पूचा, कहा मालिक से दुआ करूँआ कि आप जल्दी ठीक हो जाए, ये है ये, हम से लोग पूछते हैं, मैं मेडिवल इंडिया पढ़ाता हूँ, लोग मुझसे पूछते हैं, इसलाम इतनी मौनों का कबजा, क्यों? क्योंकि वो अपने उस वक्त पैगंबर को समझते थे, कि जीतने के सद्धान्त क्या है, जीतना तलवार से नहीं, तलवार से तो लूटा जाता है, चोर किस चीज़ का इस्तमाल करता है, तलवार का, ये उन्होंने मुझा कि हम इंस्टिटूट का नाम क्या रखे, हमने का इकरा रखो, बड़ा अंधेरा है दुनिया में, इकरा मतलब पढ़ो, आज सबसे जादा एजुकेशन में हिंदुस्तान में कौन पिछड़ा, मुसल्मान, पैगंबर हमारा कह रहा है, हमारा, वो हम सब के पैगंबर है, किसी खास विशे इसके नही नहीं है, वो कहता पढ़ो, समझो, तैफ शहर का नाम सुना होगा, काफी लोग बैठे वे तैफ, वहां के लोग हुजूर साब को पत्थर मारते हैं, गाली देते हैं, अब हमको कोई यहां गाली दे, और सैफिर यहां के कमिश्टर है, धाले साहब आई जी है, तो मैं तो ज जबराईल साब ने हुजूर साब से कहा कि कहो तो तैफ शहर दो पहाड़ों के बीच में है, तो लोग यह जो मुझे पत्थर मार रहे हैं, किसी दिन यही हमारे पैरोकार होंगे, मैसेज, आप पढ़ते को स्ट्रेस लेकर पढ़ना है मुझे, नहीं, समझना है, आप पहली जल्दी पता क्या करते हो, आप स्ट्रेस लेके काम करते हैं, पढ़ना है, मैं नहीं कहता, आप किताब है इतनी प्यारी चीज़ है, इतनी, पर कब, जब आप उन्हें समझो,